Hello everyone, welcome to Study Squad. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास एट्थ संस्कृत की बुक का चैप्टर फोर सदैव पुरतो निदेहि चरणम। इसके हम लोग Solutions देखने वाले हैं। इसका मतलब होता है सदा आगे कदम बढ़ाओ। सदैव पुरतो निदेहि चरणम का मतलब है कि सदा आगे, पुरतो का मतलब होता है आगे, निदेहि चरणम, अपने चरण जो है सदा ही आगे बढ़ाओ। तो इसके पहला क्वेश्चन है उसमें तो रिसाइटेशन का बोला गया है। जो सेकंड क्वेश्चन है इसमें हमें बोला गया है कि ये जो पद लिखे हुए हैं ना, ये जो क्वेश्चंस है इनका एक पद में यानी कि एक शब्द में आप लोगों को इन क्वेश्चंस का आंसर देना है। तो स्वकीयम साधनम किम भवति, अपना साधन क्या होता है? तो अपना साधन तो अपना बल ही होता है। आंसर हो गया बलम। पथि के विषमाः प्रखराः, रास्ते में क्या टेढ़े मेढ़े होंगे? तो रास्ते में पाषाणाः यानी कि पत्थर जो हैं रास्ते में काफ़ी टेढ़े मेढ़े मिलेंगे। पथि के विषमाः प्रखराः, है ना, ये हो गया। सतम किम करणीयम, हमेशा क्या करना चाहिए? ध्येय स्मरणम, हमेशा अपने ध्येय का यानी कि अपने लक्ष्य को हमेशा अपने दिमाग में रखना चाहिए कि आप फ्यूचर में क्या करना चाहते हो। एतस्य गीतस्य रचयिता कहा, इस गीत के रचयिता कौन है? तो इस इस गीत के जो चैप्टर है इस गीत के, गीत के रचयिता हैं श्रीधर भास्कर वर्णिकर। सह कृदशः कवि मन्यते, वह कैसे कवि माने जाते हैं? तो ये जो कवि हैं इनको राष्ट्रवादी कवि माना जाता है। नेक्स्ट है, इसमें हमें क्या करना है कि रिक्त स्थानों की हमें पूर्ति करनी है। तो इसमें जैसे कि तत्वम विद्यालयम, तो तत्वम विद्यालयम के आगे आएगा चल। राष्ट्रीय अनुरक्ति ही, तो ये होगा, इसका होगा ज ही ही, यहाँ पर ज ही ही। मयम जलम विधेहि। मूढ़ डैश धनागृष्ताम, तो मूढ़ यहाँ पे आ जाएगा क ख, एक सेकेंड देखो बच्चों इसके आंसर इससे पहले गलत हो गया था, यहाँ पे आएगा चल। और राष्ट्रीय अनुरक्ति इसका जो आंसर आएगा वो आएगा विदेही, ठीक है, इसका आंसर आएगा विदेही। और जो ग वाला है उसका आंसर हमारे पास आएगा देही। और जो घ है, घ का आंसर हमारा आएगा ज ही ही। और जो ड है, ड का आंसर हमारे पास आएगा भज। और च वाला जो है इसका आंसर हमारे पास आएगा कुरु। तो ये हमारे आंसर्स हो गए। अब क्वेश्चन नंबर फोर में हमें जो है बताना है कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। तो ये पुनः चरणम निदेही, तो हाँ यस। और निज नेकिताम गिरि शिखरे अस्ति, तो इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा? इसमें हम लोगों का आंसर आएगा न। क वाले का आंसर है न।
निज शेखरः निजम, अच्छा इसका आंसर है आम, आम न नहीं आएगा, आम आएगा इसका आंसर, आम, ये सही है। और ख वाला जो है, ख वाला है न, ग वाला भी न है, ये भी न है, और ये वाला भी जो है न है, ये वाला, और ये वाला जो है आम। तो फर्स्ट और लास्ट आम है और बाद के तीन जो हैं उनमें का आंसर न न न है। फिफ्थ क्वेश्चन है, जो फिफ्थ क्वेश्चन है उसका आंसर देखो आप लोग। फिफ्थ क्वेश्चन में हम लोगों को बोला गया है कि वाक्य रचना द्वारा अर्थभेद स्पष्ट कीजिए। तो वाक्य रचना हम लोग को करनी है। परितः और पुरतः, इसका क्या मतलब है? तो परितः, परितः का मतलब होता है चारों ओर, यानी कि ग्राम परितः जनावस्ती, ग्राम के चारों ओर, गांव के चारों ओर लोग बसते हैं। पुरतः, पुरतः मतलब आगे, सीतयाः पुरतः राम चलति, सीता पुरतः राम चलति, सीता के आगे राम चलते हैं। नगह, नगह का मतलब होता है पर्वत और नागह का मतलब होता है सर्प। तो हमने इन दोनों का जो है मीनिंग एक ये वाला देख लिया और ये वाला देख लिया। अब नागह, नागह और नगह, नगह होता है पर्वत। हिमालय संसारे प्रसिद्धः नगह अस्ति, हिमालय जो है वो संसार का काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध पर्वत है। नागः, शेषनागः सर्वोच्च भवति, शेषनाग सबसे ऊंचा होता है। और आरोहणम होता है चढ़ाई और अवरोहणम होता है उतराई। तो पर्वतस्य आरोहणम सुखदम भवति, पर्वत पे चढ़ना अच्छा लगता है। पर्वतस्य आरोहणम रोमांचक भवति और पर्वत से उतरना काफ़ी रोमांचक, काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है। विषमाः होता है आसमान, असमान मतलब जो इक्वल नहीं होते, और समाह होता है समान। तो पर्वतस्य मार्गः विषमाः एव भवति और समाह होता है राजपुत्र नरपेण समाः भवति। तो ये हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है इसमें हम लोगों को फिल फिल इन the blanks भरने हैं। तो विद्यालयस्य पुरतः, ठीक है, विद्यालयस्य पुरतः एवं उद्यानम अस्ति। सत्यम एव जयति, सत्य की सदा विजय होती है। किम भवनाम स्नानम कुर्वातः, तो खलु, यहाँ पे खलु आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा सह यथा चित्यति, तो यहाँ पे आएगा तथा। ड जो है वो होता है ग्रामम परितः वृक्षाः सन्ति। और च होता है विद्यालय बिना जीवन वृथा, विद्या के बिना जो है जीवन बेकार है। और सदा भगवंतम भजः, सदा। नेक्स्ट है इसमें अनुलोम विलोम मतलब उल्टे शब्द लिखने हैं। तो आंसर पुरतः होता है विरक्ति ही और स्वकीयम होता है आगनम, भीवि ही होता है पृष्ठतः, अनुरक्ति होता है परकीयम और गमनम होता है साहसः।
ठीक है, ये जो है, अब इसके हम लोग क्या करने हैं, इस तरीके से हम लोग को आंसर लिखने हैं। तो ये ये हम लोगों को दे रखे थे, हमें इसमें इस तरीके से यहाँ पे मिलान करना है। तो पुरतः होता है प्रष्कृतः, ये वाला, ठीक है, ये जो है ये वाला इससे मैच करना है हमें। स्वकीयम, स्वकीयम को हमें मैच करना है इससे, परकीयम से। और भीति को हमें मैच करना है साहस से, और अनुकृति, अनुरक्ति को हमें मैच करना है विरक्ति से, और है ना, और गमनम को करना है आगमनम से। तो ये हम लोगों के यहाँ पे करेक्ट मैच है सारे। ऊपर वाले हमने क्वेश्चंस देख लिए थे, अब यहाँ पे हमने करेक्ट मैच देख लिया। अब इसमें लट लकार, लकार वगैरह है, तो इसका आंसर देखो, ठीक है, ये इसके आंसर्स हैं। खेल का खेले है आ जाएगा, और खादंतु का खादेयुः, पिबानी का पिबेयम, और हस्ताम का हसेताम, और नयाम का नयेम, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों का यहाँ पर आंसर आ जाएगा। तो ये ऐसे करके भरे जाएंगे। देखो यहाँ पे इस जगह पर यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पे खेल आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा खेले ही, मतलब ये वाले ब्लैंक्स में भरने हैं। खेल की जगह यहाँ पर हम लोगों का आ जाएगा खेले है। खादंती का तो यहाँ पे आ जाएगा खादंतु, ठीक है, खादंतु, और यहाँ पे आ जाएगा खा दे यूह। और पिबामी जो है इसमें आ जाएगा पीबानी, पिबानी, और ये आ जाएगा यहाँ पे पी बे यम। और हस्तः का आ जाएगा यहाँ पे हस्ताम, और यहाँ पे आ जाएगा हसे ताम, और नयामह का आ जाएगा नयाम, और यहाँ पे आ जाएगा न ये, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन। इसमें हम लोगों को क्या लिखना है, इसमें हमें उदाहरण के अनुसार परिवर्तन करना है। तो इसमें हमें यहाँ पर पथिन का क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पथि। राष्ट्र का हमारा हो जाएगा राष्ट्राय। पाषाण जो है पत्थर होता है, है ना, तो इस तरीके से हम लोगों का यहाँ पे हो जाएगा पाषाणे, और ये यान का हो जाएगा यानानी। शक्ति जो है इसका हो जाएगा यहाँ पे इस तरीके से शक्ति ही, ये रहा। और ये जो है ये हो जाएगा पुशुशु, पुशुशु। तो ये हम लोगों के आंसर्स हो जाएंगे, ठीक है। तो कैसा लगा वीडियो आप लोगों को ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। Thank you.